Hello everyone, welcome back to my channel let's learn with me. आज की वीडियो में हम देखेंगे बच्चों को बिगर एंड smaller number कैसे सिखाएं और साथ में देखेंगे कुछ practice worksheet. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आप मुझे Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिगर एंड smaller number बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि अगर बच्चों को बिग एंड small number नहीं पता होगा तो आगे चलकर वे असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर भी नहीं कर पाएंगे। तो उन्हें सिखाने के लिए क्या करना है, जैसे मैंने यहाँ पर टू नंबर लिखे हुए हैं, फोर एंड टू। आप कोई से भी नंबर ले सकते हैं, लेकिन स्टार्ट आप करिए वन डिजिट नंबर से, मतलब कि वन से नाइन के बीच के जो नंबर हैं उनमें से आप कोई नंबर ले सकते हैं। तो इन्हें हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट के थ्रू भी सिखा सकते हैं। हमें बच्चों से पूछना है इसमें से स्मॉल नंबर कौन सा है। आप कोई भी ऑब्जेक्ट यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पर पेन ले रही हूँ, यहाँ पर टू नंबर है तो हम यहाँ पर वन टू पेन रख देंगे और यहाँ पर है फोर नंबर तो हम यहाँ पर फोर पेन रख देंगे इस तरीके से। तो जिस नंबर की क्वांटिटी कम होगी वो होगा हमारा स्मॉल नंबर। तो यहाँ पर टू नंबर है और हमारे पास कितने पेन है, टू। यहाँ पर फोर नंबर है तो हमारे पास कितने पेन है, फोर। तो टू छोटा है फोर से, क्योंकि टू की क्वांटिटी कम है और फोर की क्वांटिटी ज़्यादा है। तो टू हमारा क्या हो गया, smaller number हो गया। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पर मैं ले लेती हूँ थ्री एंड फाइव। तो थ्री एंड फाइव में smaller number कौन सा है, यहाँ पर है थ्री, तो ये हमने थ्री पेन रख दिया और यहाँ पर है फाइव, तो हमने यहाँ पर फाइव पेन रख दिया। अब किसकी क्वांटिटी कम है, थ्री की, तो थ्री क्या हो जाएगा हमारा, स्मॉल नंबर हो जाएगा। तो आप जब बिग एंड स्मॉल सिखाएं तो बच्चों को या फिर पहले स्मॉल नंबर सिखाइए या फिर बिग। जब बच्चा एक सीखेगा तो ऑब्वियसली उसको दूसरा पता चल जाएगा। अगर ये स्मॉल है तो ये क्या हो गया, ये बिग हो गया। सेकंड आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से ऑब्जेक्ट ड्रॉ करके भी बच्चों को समझा सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर ऑब्जेक्ट ड्रॉ किए हैं और उनके नीचे नंबर लिखे हैं। तो यहाँ पर है थ्री, यहाँ पर है फाइव। थ्री एंड फाइव में स्मॉल नंबर कौन सा है, वन टू थ्री। थ्री की क्वांटिटी कम है और फाइव की क्वांटिटी ज़्यादा है, तो थ्री हमारा क्या हो गया, smaller number हो गया। फिर यहाँ पर है फोर एंड सिक्स, तो फोर की क्वांटिटी कम है और सिक्स की क्वांटिटी ज़्यादा है, तो फोर नंबर सिक्स से smaller number है। बच्चों को बिग एंड स्मॉल नंबर सिखाने का जो थर्ड मेथड है उसमें हमें क्या करना है, इस तरीके से एक नंबर स्केल लेनी है। यहाँ पर मैंने वन से नाइन तक के नंबर लिखे हैं। अब इसके थ्रू हम बच्चों को सिखाएंगे बिग एंड स्मॉल नंबर। तो जैसे यहाँ पर हम ले लेते हैं five and two. Five and two में स्मॉल नंबर कौन सा है, तो यहाँ पर हम बच्चों को बताएंगे कि हमने जो यहाँ काउंटिंग लिखी है वन से नाइन तक, जो नंबर काउंटिंग करते समय पहले आता है वो नंबर क्या होता है? स्मॉल होता है। और जो नंबर बाद में आएगा वो नंबर बिग होगा। तो जैसे यहाँ पर फाइव एंड टू में जब हम काउंटिंग करेंगे तो टू नंबर पहले आ रहा है, तो ये क्या हो गया? स्मॉल हो गया। और फाइव नंबर बाद में आ रहा है, इसलिए फाइव क्या हो गया? बिग नंबर हो गया। इसी तरीके से हम ले लेते हैं सेवन एंड एट। तो जब हम काउंटिंग करेंगे यहाँ पर तो सेवन नंबर हमारा क्या है? पहले आएगा, एट नंबर बाद में आएगा। तो सेवन नंबर क्या हो गया? स्मॉल नंबर हो गया। हम ले लेते हैं थ्री एंड सिक्स। तो जब हम काउंटिंग करेंगे वन टू थ्री, यहाँ पर पहले आ गया थ्री और सिक्स क्या हो रहा है? बाद में आ रहा है। तो जो नंबर पहले आएगा वो क्या हो जाएगा? स्मॉल नंबर हो जाएगा। तो ये तो थी वन डिजिट नंबर की बात। अब चलिए देख लेते हैं टू डिजिट नंबर में बच्चों को कैसे सिखाएं। तो टू डिजिट नंबर के लिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे यहाँ पर है ट्वेल्व और यहाँ पर है ट्वेंटी टू। तो इसमें बच्चे कैसे बताएंगे कि स्मॉल नंबर कौन सा है और बिग नंबर कौन सा है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, ये जो राइट साइड का नंबर है इसको इग्नोर करना है, इसको नहीं देखना है। और ये जो लेफ्ट वाला नंबर है बच्चे को ये नंबर देखना है। यहाँ पर है वन और यहाँ पर है टू, तो वन पहले आता है और टू बाद में आता है, इसलिए ट्वेल्व हमारा क्या हो गया? स्मॉल नंबर हो गया ट्वेंटी टू से। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पर ले लेते हैं हम थर्टी टू और यहाँ पर हम ले लेते हैं फोर्टीन। तो हमें यहाँ पर राइट वाला नंबर नहीं देखना है, हम लेफ्ट वाला देखेंगे थ्री एंड वन। तो वन हमारा काउंटिंग में पहले आता है और थ्री हमारा बाद में आता है। तो फोर्टीन क्या हो गया? फोर्टीन हो गया हमारा स्मॉल नंबर। अब यहाँ पर एक कंडीशन और होती है, अगर हमारी जो टेंस वैल्यू है वो सेम हो तब बच्चे कैसे पता करें। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मान लीजिए हो twenty two and twenty six, ये दो नंबर है जिसमें बच्चे को बताना है कि कौन सा नंबर स्मॉल है। तो बच्चे को यहाँ पर क्या करना है, अगर टेंस वैल्यू सेम हो, जो हमारा लेफ्ट साइड का नंबर है अगर वो नंबर सेम हो तो हमें इस नंबर को नहीं देखना है। अब हम यहाँ पर देखेंगे राइट साइड नंबर को, जो वंस वैल्यू वाला नंबर है उसे देखेंगे। तो यहाँ पर है टू, यहाँ पर है सिक्स। तो टू एंड सिक्स में काउंटिंग में हम देखेंगे पहले कौन आता है, टू आता है, सिक्स हमारा बाद में आता है। तो इसलिए जहाँ पर ये टू है वो हमारा क्या हो गया, स्मॉल नंबर हो गया, क्योंकि टेंस वैल्यू तो दोनों की बराबर थी, दोनों जगह पर टू था। वंस वैल्यू में यहाँ पर क्या है, टू है, यहाँ पर सिक्स है। टू हमारा पहले आता है और सिक्स बाद में आता है। तो ट्वेंटी टू क्या हो गया, हमारा स्मॉलर नंबर हो गया। तो इस तरीके से आप इजीली बच्चों को बिग एंड स्मॉल का कंसेप्ट क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं बच्चों को प्रैक्टिस कराने के लिए कुछ वर्कशीट। हमारी फर्स्ट वर्कशीट है colour that fruits which have smaller number. तो यहाँ पे मैंने डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्रूट बनाए हैं।
और हर फ्रूट हर फ्रूट का एक सेट बना हुआ है और उसमें एक सेट ऑफ नंबर लिखा हुआ है। तो बच्चों को बताना है कि कौन सा नंबर स्मॉल है। जैसे यहाँ पर है सेवन एंड फाइव, तो सेवन एंड फाइव में काउंटिंग में फाइव पहले आता है, तो फाइव क्या हो गया, सेवन से स्मॉल है, तो बच्चे इस फ्रूट को कलर कर देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर है एट एंड सिक्स, तो सिक्स हमारा एट से पहले आता है जब हम काउंटिंग करते हैं, तो बच्चे इस फ्रूट को कलर करेंगे। इसी तरीके से यहाँ पर है six and two, nine and three, seven and five, तो इसमें बच्चों को देखना है कौन सा स्मॉल नंबर है, उस फ्रूट को कलर कर देना है। हमारी अगली वर्कशीट है सर्कल the bigger number, तो यहाँ पर बच्चों को बताना है कि कौन सा नंबर बड़ा है। जैसे यहाँ पर लिखा है फिफ्टीन एंड नाइन, तो काउंटिंग करते समय नाइन पहले आता है इसलिए नाइन स्मॉल हो गया और फिफ्टीन बाद में आता है तो फिफ्टीन क्या हो गया, Bigger number हो गया। बच्चे इसको इस तरीके से सर्कल कर देंगे। यहाँ पर है थ्री एंड टेन, टेन हमारा बाद में आता है तो ये हो गया हमारा Bigger number. तो इस तरीके से बच्चे इस वर्कशीट को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट वर्कशीट है write smaller numbers of each set in red balloon and bigger numbers in blue balloon. यहाँ पर कुछ सेट ऑफ नंबर लिखे हैं। बच्चों को हर एक सेट का जो स्मॉल नंबर है उसे यहाँ पर टू बलून बने हुए हैं, रेड एंड ग्रीन। तो जो smaller number है उसे रेड बलून में लिखना है और जो Bigger number है उसे ग्रीन बलून में लिखना है। जैसे यहाँ पर है थ्री एंड नाइन, तो थ्री एंड नाइन में smaller number कौन सा है, थ्री। थ्री पहले आता है काउंटिंग में तो बच्चे इसे रेड बलून में लिख देंगे और नाइन है Bigger number तो बच्चे इसे ग्रीन बलून में लिखेंगे। इसी तरीके से यहाँ पर है टेन एंड फोर, तो फोर हमारा काउंटिंग में पहले आता है तो फोर है smaller number, इसे बच्चे यहाँ रेड बलून में लिखेंगे। टेन है हमारा Bigger number, इसको बच्चे लिख देंगे ग्रीन बलून में। इस तरीके से बच्चे इस वर्कशीट को कंप्लीट करेंगे। तो ये थी आज की वर्कशीट। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.